सो, दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि कल के दिन Faisu Jannat को मिले हुए तीन साल कंप्लीट हो गए और फैंस सोच रहे थे कि शायद ये लोग आज साथ में मिलेंगे, क्योंकि जब भी इनको एक साल दो साल कंप्लीट हुआ था तब ये लोग मिले थे साथ में। तो फैंस इंतजार कर रही थी कि शायद आज भी ये लोग मिलेंगे, लेकिन शाम तक हो गया लेकिन Faisu Jannat साथ में नहीं मिले, जिससे फैंस तो उदास हुई और सोचने लगी कि ये लोग साथ में क्यों नहीं मिल रहे, क्या इनके बीच में कुछ फाइट हो गया। तो, तो मुझसे भी बहुत सारे लोग पूछ रहे थे, तो इसके बारे में बता दूंगा। और उससे पहले अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना। तो आप सभी को सबसे पहले बता दूं, बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि शायद इनकी तरफ से कुछ बड़ा सरप्राइज आ रहा है इसलिए ये लोग साथ में नहीं मिल रहे, लेकिन आप सभी को बता दूं ऐसा कुछ नहीं है। अगर इनकी तरफ से कोई बड़ा सरप्राइज आता या कोई सॉन्ग की शूटिंग होती तो ये लोग साथ में मिलते और इनका कोई ना कोई फोटो वीडियो तो वायरल हो ही जाता सोशल मीडिया पे। जी कुछ लोग तो ये भी बोल रहे हैं कि Jannat Zubbair सिद्धार्थ निगम को अपना बॉयफ्रेंड बना चुकी है। जी हाँ दोस्तों, तो आप सभी को बता दूं ऐसा कुछ भी नहीं है। सिद्धार्थ निगम Jannat Zubbair के बहुत अच्छे दोस्त है। ऐसा जो भी न्यूज़ निकल के आ रहा है कि Jannat Zubbair ने सिद्धार्थ निगम को बॉयफ्रेंड बनाया, ये सब बिल्कुल फेक है। ये दोनों एक बहुत अच्छे दोस्त है, पहले ही क्लियर कर देता हूँ। से तो शायद फैजू भी दोस्त है, लेकिन फैंस सोचती है कि फैजू भी शायद उनके बॉयफ्रेंड है। अभी इस चीज़ के ऊपर मैं, मैं ढंग से नहीं कहने वाला हूँ, वो आप लोग की मर्जी, आप लोग को क्या सोचना है।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
ऐसा कुछ भी क्लियर तो निकल के नहीं आ रहा है कि ये लोग साथ में क्यों नहीं मिल रहे हैं, क्या बात है। और कई लोग बोल रहे हैं इनके बीच में फाइट हो गई है, तो फाइट नहीं हुई है वो, इसीलिए अगर फाइट हुई होती तो ये लोग एक दूसरे को इंस्टाग्राम पे अनफॉलो भी कर देते। जी हाँ दोस्तों, लेकिन मेरे से अगर आप लोग पूछो कि मुझे क्या लगता है, तो मेरे को लगता है शायद ये लोग बहुत ज़्यादा बिजी है। जी हाँ दोस्तों, और नहीं तो ये लोग मिलते ही मिलते साथ में, और फाइट हुई है ऐसा तो मेरे को नहीं लगता, क्योंकि ये लोग फैन पेज में भी कितने बार एक दूसरे से बात कर चुके हैं, तो मेरे को तो नहीं लगता इनके बीच में कोई फाइट हुई है। ये लोग शायद अभी कुछ काम की वजह से बिजी है। I hope कि ये लोग जल्दी साथ में मिले। वैसे आप लोगों को क्या लगता है मेरे को कमेंट करके जरूर बताना। बाकी का वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दो, क्योंकि यहाँ पे Faisu Jannat से ही अपडेट आते रहते। तो बस आज के वीडियो में इतना ही था। Thanks for my watching video.